हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes और मैं हूं बच्चों प्रज्वल सिंह, आपका केमिस्ट्री मेंटर। आज बच्चों हम आपका देखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो है बच्चों अतिशीतित द्रव। अतिशीतित द्रव मतलब क्या बच्चों? कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं बच्चों, कुछ ऐसे ठोस होते हैं जिसमें बहने का गुण पाया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम अतिशीतित द्रव कहते हैं। और बच्चों क्रिस्टलीय ठोस का वर्गीकरण देखेंगे कि क्रिस्टलीय ठोस को बच्चों किस आधार पर और कितने भागों में बांटा गया है। आओ हम डिस्कशन करें। तो सबसे पहले बच्चों यहाँ पे है अतिशीतित द्रव। अतिशीतित द्रव, अतिशीतित द्रव मतलब होता है बच्चों द्रव के समान बहने का गुण। क्या तो बच्चों? द्रव के समान बहने का गुण। क्या बच्चों? द्रव के समान बहने का गुण। ऐसे पदार्थ जिसमें द्रव के समान बहने का गुण पाया जाता है उसको अतिशीतित क्या कहते हैं बच्चों? द्रव कहते हैं। जैसे बच्चों कांच, आपने जाना होगा बच्चों कांच। क्या बच्चों? कांच। कांच को बच्चों हम क्या कहते हैं? अतिशीतित द्रव कहते हैं। और क्यों कहते हैं बच्चों? क्योंकि कांच में द्रव के समान बहने का गुण पाया जाता है। तो हमारा क्वेश्चन टाइप में आता है बच्चों, क्वेश्चन क्या आता है कि कांच को, कांच को अतिशीतित, कांच को अतिशीतित द्रव क्यों कहते हैं बच्चों? क्या कांच को, कांच को अतिशीतित द्रव क्यों कहते हैं बच्चों? सपोज करते हैं ये आपका कोई क्या है, कांच है। क्या बच्चों? सपोज कहते करते हैं कि आपका ये किसी बिल्डिंग में लगा हुआ कांच है और इस कांच को लगभग बीस, पंद्रह से बीस साल बीत चुके हैं बच्चों। कितने साल? पंद्रह से बीस साल बच्चों बीत चुके हैं। अब जब पंद्रह से बीस साल बीत चुके होंगे बच्चों तो हम देखेंगे कि जो इसका तल होगा बच्चों, जो निचला तल होगा वह मोटा हो जाएगा और जो ऊपर का तल होगा बच्चों, यह क्या है, निचला तल है। और जो बच्चों ऊपर का तल होगा वो क्या हो जाएगा आपका, पतला हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों? पतला हो जाएगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए होता है बच्चों, सपोज करते हैं ये आपका वही कांच है और एक कांच बच्चों छोटे छोटे कड़ों से बच्चों क्या होगा, मिलकर बना होगा।
ये कांच बच्चों छोटे छोटे अवयवी कणों से मिलकर बच्चों बना होगा। अब बच्चों होता क्या है कि गर्मियों के मौसम में बच्चों, कब? गर्मियों के मौसम में ये कण, ये अवयवी कण पर बच्चों गुरुत्व का प्रभाव पड़ता है। किसका बच्चों? गुरुत्व का प्रभाव पड़ता है। अब गुरुत्व का प्रभाव मतलब आपको पता है कि पृथ्वी सभी वस्तुओं को अपनी तरफ क्या करती है बच्चों? खींचती है। इसी प्रकार से जो आपके कांच के कण हैं, जो कांच के अवयवी कण हैं बच्चों, ये सब कण, ये सब क्या आपके अवयवी कण हैं। इन अवयवी कणों को भी बच्चों पृथ्वी कहां पर खींचेगी? नीचे खींचेगी। इन अवयवी कणों को बच्चों क्या करेगी? पृथ्वी क्या करेगी? नीचे खींचेगी, मतलब इन पर गुरुत्व का प्रभाव पड़ेगा। और यदि बच्चों गुरुत्व का प्रभाव पड़ेगा तो ये अवयवी कण कहाँ चले आएंगे? नीचे चले आएंगे। अगर ये अवयवी कण नीचे आ गए तो नीचे का तल क्या हो जाएगा? मोटा, और ऊपर का तल क्या रह गया बच्चों? पतला हो गया। मतलब कांच में द्रव के समान बहने का गुण पाया गया। हाँ, तो यही क्या है बच्चों? कांच का अतिशीतित द्रव का क्या है? प्रॉपर्टी है। तो कैसे कहेंगे बच्चों कि कांच को अतिशीतित द्रव कहते हैं क्यों? तो क्या कहेंगे कि कांच में द्रव के समान बहने का गुण पाया जाता है, क्योंकि कांच के अवयवी कणों पर गुरुत्व का प्रभाव पड़ता है, इसलिए कांच को अतिशीतित द्रव कहते हैं। तो हमने क्या सीखा बच्चों? ये सीखा कि कांच पर <coughs> क्या सीखा बच्चों? हमने सीखा कि जो कांच के अवयवी कण हैं, कि कांच के अवयवी कणों पर गुरुत्व का प्रभाव पड़ता है, जिसके कारण कांच के अवयवी कण द्रव के समान नीचे की तरफ क्या होते हैं बच्चों? बहते हैं या चलते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं? कांच का अतिशीतित द्रव की प्रॉपर्टी है बच्चों। आइए क्या कहें बच्चों आंसर में अपने, कांच को, कांच को अतिशीतित द्रव कहते हैं, कांच को अतिशीतित द्रव कहते हैं क्योंकि कांच में द्रव के समान, कांच में, कांच में द्रव के समान, द्रव के समान बहने का गुण, कांच में द्रव के समान बहने का गुण पाया जाता है, बहने का गुण पाया जाता है। क्यों बच्चों? क्योंकि, क्योंकि इनके, क्योंकि इनके अवयवी कणों पर, क्योंकि इनके अवयवी कणों पर गुरुत्व का, क्योंकि इनके अवयवी कणों पर गुरुत्व का प्रभाव पड़ता है। तो ये रहा बच्चों, कांच को हम अतिशीतित द्रव क्यों कहते हैं? क्यों बच्चों कांच को अतिशीतित द्रव कहते हैं? क्योंकि कांच में द्रव के समान बहने का गुण पाया जाता है, क्योंकि इनके अवयवी कणों पर गुरुत्व का प्रभाव पड़ता है। इसलिए बच्चों हम कांच को क्या कहते हैं? अतिशीतित द्रव कहते हैं। क्या इतनी बातें क्लियर हुई बच्चों? आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब आपकी अगली हेडिंग पे चलते हैं बच्चों, जो है बच्चों क्रिस्टली ठोस का वर्गीकरण। आइए देखें। और इसके पहले बच्चों, जैसे कि आपको ये दिख रहा है बच्चों, ये क्या है बच्चों? ये बच्चों खीरा है। अब बच्चों देखिए, ये चारों तरफ से इसका जो मोटाई है बच्चों एक जैसा है ही नहीं, एक जैसा है। अगर इसी खीरे को हमने क्या किया बच्चों, थोड़ा सा यहाँ से काट कर निकाल लिया, मतलब इसकी जो सतह है बच्चों हमने क्या कर दिया, देखिए बच्चों पतला कर दिया। तो बच्चों आप देख पा रहे होंगे कि ऊपरी सतह बच्चों, ये सतह आपकी क्या है, पतली है, और ये सतह बच्चों क्या है आपकी, मोटी है। तो मतलब ये सतह पतली हो गई और ये सतह मोटी हो गई। यही चीज़ हमने कांच में बताया बच्चों कि यहाँ तो बच्चों ने काट के निकाला, वहाँ पर काट के थोड़ी निकाला जाएगा, उसमें बहने का गुण पाया जाएगा और जो आपके कण होंगे धीरे धीरे कहाँ आ जाएंगे बच्चों, नीचे आ जाएंगे। और धीरे धीरे नीचे आ जाने पर ये जो लेयर होगी बच्चों नीचे वाली तल, ये मोटी हो जाएगी और ऊपरी तल वाली, ऊपरी तल बच्चों पतली ही रहेगी। तो इस कारण बच्चों ये आपका अतिशीतित द्रव कहलाता है। अब बच्चों हम आपका देखेंगे क्रिस्टली ठोस का वर्गीकरण। तो बच्चों हमने क्या देखा था कि क्रिस्टली ठोस किसे कहते हैं बच्चों?
क्रिस्टली ठोस। जो बच्चों क्रिस्टली ठोस होगा उसकी अवयवी कण, क्या बच्चों, उसकी अवयवी कण की जो ज्यामितीय व्यवस्था होगी बच्चों, क्या जो ज्यामितीय व्यवस्था होगी, क्या बच्चों जो ज्यामितीय व्यवस्था होगी वो क्या होगी बच्चों, नियमित होगी। वो ज्यामितीय व्यवस्था क्या होगी बच्चों, नियमित होगी। और आपको पता है बच्चों क्रिस्टली ठोस के जो अवयवी कण होते हैं, क्या बच्चों, अवयवी कण, या तो बच्चों आपके क्या होते हैं, आयन होते हैं, या तो बच्चों क्या होते हैं आपके, परमाणु होते हैं, या तो क्या होते हैं बच्चों आपके, अणु होते हैं। क्रिस्टली ठोस के जो अवयवी कण क्या होते हैं बच्चों, या तो आयन मिलेंगे, या क्या मिलेंगे, परमाणु मिलेंगे, या क्या मिलेंगे, अणु मिलेंगे। अगर बच्चों अवयवी कण आपके आयन होंगे तो उस क्रिस्टली ठोस के प्रकार को बच्चों हम क्या कहेंगे, आयनिक ठोस कहेंगे। क्या कहेंगे बच्चों, आयनिक ठोस कहेंगे। उसे क्या कहेंगे बच्चों, आयनिक ठोस कहेंगे। और यही बच्चों आपके क्या हो जाए, परमाणु हो जाए। क्या हो जाए, परमाणु हो जाए। अब परमाणु से क्या मतलब है बच्चों, परमाणु से क्या मतलब है बच्चों, अब परमाणु बच्चों आपके क्या होंगे, या तो बच्चों क्या होंगे आपके, अधातु होंगे। क्या होंगे बच्चों, अधातु होंगे। या तो बच्चों आपके क्या हो सकते हैं, धातु हो सकते हैं, या तो आपके क्या हो सकते हैं, अधातु हो सकते हैं, या तो क्या हो सकते हैं, धातु हो सकते हैं। अगर बच्चों आपके परमाणु धातु रहे, मतलब यदि अवयवी कण धातु है बच्चों, तो आपका जो क्रिस्टली ठोस होगा उसको हम क्या कहेंगे बच्चों, धात्विक ठोस कहेंगे। क्या कहेंगे, धात्विक ठोस कहेंगे।
क्या कहें बच्चों? धात्विक ठोस कहेंगे। अगर यही बच्चों आपके क्या हो जाए, अधातु हो जाए, तो उसे हम क्या कहेंगे बच्चों? सहसंयोजी ठोस कहेंगे। क्यों? क्योंकि अधातु जो होते हैं बच्चों सहसंयोजी बंध बनाते हैं, और सहसंयोजी बंध बनाए जाने के कारण इन्हें बच्चों हम क्या कहेंगे? अगर आपके यही अधातु होंगे तो उसे हम क्या कहेंगे बच्चों? अधात्विक ठोस या कह लीजिए सहसंयोजी ठोस, सहसंयोजी ठोस। और आपको पता है बच्चों कि जो अधातुएं होती हैं, जैसे आपका कार्बन है, उसके मेनली बच्चों तीन अपरूप मिलते हैं, जनरली लोग दो बताते हैं आपको, एक हीरा, एक ग्रेफाइट और एक बच्चों आपका कोयला है। अगर बच्चों आप देखेंगे हीरा या ग्रेफाइट, उसमें कार्बन परमाणु एक दूसरे से जुड़ करके एक लंबी चैन बनाते हैं बच्चों, और लंबी चैन बनाने के कारण, लंबी श्रृंखला बनाने के कारण उसको हम बच्चों नेटवर्क ठोस कहते हैं, क्योंकि नेटवर्क जैसी संरचना बना लेते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं बच्चों? नेटवर्क ठोस भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? नेटवर्क ठोस। और यही बच्चों आपका अणु होगा, यही आपका क्या हो जाए, अणु हो जाए। तो आपको पता है बच्चों अणु दो प्रकार के, एक ध्रुवी और एक अध्रुवी। तो यही बच्चों अणु होगा, तो इसको हम क्या कहें? आणविक ठोस कहेंगे। क्या कहें बच्चों? आणविक ठोस कहेंगे। और आणविक ठोस बच्चों, अणु आपके बच्चों दो प्रकार के होते हैं मेनली, या तो बच्चों आप तीन प्रकार के कह ले लेंगे। आपके एनसीईआरटी में तीन प्रकार का लिया है, एक ध्रुवी और एक अध्रुवी और एक हाइड्रोजन बंधित ठोस, एक हाइड्रोजन बंधित अणु। तो बच्चों एक क्या हो सकता है आपका? ध्रुवी, एक ध्रुवी आणविक ठोस बच्चों। अगर आपके अवयवी कण क्या होंगे? ध्रुवी होंगे, तो इसे हम क्या कहेंगे? ध्रुवी आणविक ठोस। यही अवयवी कण बच्चों क्या होंगे? अध्रुवी होंगे, तो अध्रुवी आणविक ठोस। और यही अवयवी कण आपके क्या हो जाए बच्चों? हाइड्रोजन बंधित होंगे तो उसको हम क्या कहें बच्चों, हाइड्रोजन बंधित ठोस कहेंगे। तो ये रहे बच्चों क्रिस्टलीय ठोस के प्रकार। तो कितने प्रकार के बच्चों, कितने प्रकार के बच्चों? एक तो ये रहा आयनिक ठोस, दूसरा क्या रहा बच्चों धात्विक ठोस, तीसरा क्या रहा बच्चों आपका सहसंयोजी ठोस, और चौथा क्या रहा बच्चों आणविक ठोस। तो फर्स्ट क्या है बच्चों आयनिक ठोस, दूसरा क्या है बच्चों धात्विक ठोस, तीसरा क्या है बच्चों सहसंयोजी ठोस जिसको हम कहते हैं नेटवर्क ठोस, और चौथा क्या है बच्चों आपका आणविक ठोस। मतलब कहने का पूरा निकल के आया कि क्रिस्टलीय ठोस चार प्रकार के, कौन कौन बच्चों एक बार रिमेंबर कीजिए आप, कौन कौन है आपके आयनिक ठोस, आयनिक ठोस और क्या बच्चों धात्विक ठोस, और क्या है बच्चों सहसंयोजी ठोस, और क्या है बच्चों आणविक ठोस। इतनी ज़्यादा समझ में आई? ठीक है बच्चों, आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आई होप बच्चों ये वीडियो आपको पसंद आई हो। आप बच्चों इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बच्चों जय हिंद, जय भारत।